Everyone welcome back to my channel. I hope आप स्वस्थ होंगे, सुरक्षित होंगे।
तो फ्रेंड, आज हम बना रहे हैं गाजर का बहुत ही हेल्दी और टेस्टी रेसिपी। उसके लिए हमने एक केजी गाजर ले लिया है। इन दिनों गाजर बहुत अच्छा आ रहा है, इसे हमने छील के धो के ले लिया है और अब इसे हम ग्रेट करेंगे। तो किस तरह से ग्रेट करना है वो हम आपको दिखाते हैं। इसमें बहुत सारे विटामिन्स होते हैं, इसे अगर आप बना के खाएंगे तो आपको आँखों की रोशनी बनी रहेगी आपकी और बहुत सारे विटामिन्स आपको मिलते रहेंगे। तो इस तरह से एक हम मीडियम ग्रेटर ले लिए हैं, उसी से हम इसे ग्रेट कर रहे हैं। तो इसे दोनों साइड से थोड़ा काट लिए हैं, उसके बाद इसे हम ग्रेट करेंगे। इस तरह से ग्रेट करेंगे तो बहुत ही अच्छे से ये रेसिपी बन के तैयार होगा। बहुत मोटा भी ना लें और बहुत पतला भी ना लें। तो ये देखिए हमारा ये सारा ग्रेट हो गया है और अब आगे का हम दिखाते हैं प्रोसीजर क्या है। तो इस तरह से आप ग्रेट कर लें और इसे साइड में रखें। अब हमको क्या करना है, एक पैन लेना है और अब इसको हम गैस जला दिए हैं और ये गर्म हो गया। तो ये देखिए एक छोटी कटोरी हमने सूजी ले लिया है। तो इसे हमको ड्राई रोस्ट करना है। इसे हम कम से कम दो से तीन मिनट तक मीडियम टू स्लो फ्लेम पे इसे हमको भुनना है। तो इस तरह से इसको भुनेंगे तो ये कलर बहुत ज़्यादा नहीं चेंज होगा और अच्छे से रोस्ट हो जाएगा। कलर हमें नहीं चेंज करना है, बस अच्छे से रोस्ट करना है। इसका कच्चापन दूर हो जाए इतना हमको इसे रोस्ट करना है। तो अब देखिए ये भुन गया है और इसे हम निकाल लेंगे और एक कढ़ाई चढ़ाएंगे। तो अब कढ़ाई में हमने डाल दिया है दो तीन टेबल स्पून घी और इसी से हमको इसे भुनना है। तो पहले हम गाजर को अच्छे से भुनेंगे, इससे टेस्टी लगेगा और सौंधापन भी अच्छे से आ जाएगा। तो सारा गाजर हमने इसमें डाल दिया है और अब इसे हम अच्छे से भून लेंगे। थोड़ा थोड़ा पानी सोखेगा, जो छोड़ेगा वो भी हमको सुखवाना है, तभी अच्छा बनेगा ये। तो इसका ध्यान दें, बहुत अच्छे से इसे भुनें। भून करके इसका पानी सूखने तक हमको भुनना है। जब घी दिखने लगे तब हम इसमें क्या डालेंगे वो भी आपको दिखाएंगे, वीडियो में बने रहिए। तो इस तरह से देखिए ढक ढक के हमने इसे अच्छे से भून लिया है। ढकने से अच्छे से पक जाएगा और जितना इसका मॉइस्चर है हमको इसे ख़त्म करना है। तो देखिए काफ़ी अच्छे से भुन गया है, पानी अब बिल्कुल नहीं दिख रहा है, घी दिख रहा है। इसी स्टेज पर हम इसमें दूध डालेंगे। तो ये देखिए हमने एक गिलास दूध डाल दिया है और इसे दूसरे गिलास को भी हमने इसमें डाल दिया है। तो यानी इसमें हमने दो गिलास दूध डाला है। तो इस तरह से इसको हमको पका लेना है। अब दूध अच्छे से पक गया है तो इसमें हम डाल देंगे थ्री फोर्थ कप चीनी। चीनी आप अपने टेस्ट के अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं। अगर आपको ज़्यादा मीठा पसंद है तो आप और भी डाल सकते हैं, लेकिन गाजर खुद भी मीठा होता है इसलिए हमने इसमें थ्री फोर्थ कप ही डाला है।
चीनी डालने से ये थोड़ा पतला हो जाता है क्योंकि चीनी मेल्ट होता है। तो अब इसे हमने अच्छे से मिक्स कर दिया है और इसमें जब हमने सूजी भुना था उसे भी डाल दिया। और इन सबको अच्छे से हमको मिक्स करना है ताकि सूजी जो है सारा इसका नमी एब्जॉर्ब कर ले और सूजी अच्छे से फूल जाए। तो इस तरह से हमको इसे भूनते रहना है। जब ये कढ़ाई छोड़ने लगेगा तब हम इसे जमाएंगे। अब तो आप समझ ही गए होंगे हम क्या बना रहे हैं। तो हम बना रहे हैं गाजर की barfi, बहुत ही टेस्टी, बहुत ही हेल्दी। तो इस तरह से हमको इसको भुनना है और अब इसमें हमने डाल दिया है इलायची पाउडर। हमने इलायची पाउडर थोड़ा सा एक स्पून चीनी डाल के पीसा था, तो इसलिए जो है ये हल्का सा वाइट दिख रहा है। तो इस तरह से देखिए अच्छे से भुन लिए हैं और कढ़ाई भी अब छोड़ने लगा है। इस स्टेज पर ही हमको इसे जमाना है। तो हमने एक बर्तन ले लिया है जिसको ऑयल से ग्रीस करना है, तो वो कर करके हमने रख लिया है। और ये देखिए कितना अच्छे से बना है। पास से देख के आपको लग रहा है कि बिल्कुल कढ़ाई छोड़ने लगा है। तो इस तरह से जब कढ़ाई छोड़ने लगेगा तभी हमको इसे जमाना है। तो अब ये हमारा जमने के लिए तैयार है, इसे हम जमा लेते हैं। तो अब गैस बंद कर देंगे और एक थाली ले लेंगे। इसको हमने घी से ग्रीस कर लिया है। इस तरह से आप ग्रीस कर लें ताकि आसानी से सारे पीस निकल जाएं। और इसमें हम सारा बैटर गिरा करके इसको फ्लैट करेंगे। तो वीडियो में बने रहिए, किस तरह से हम बना रहे हैं एक एक चीज़ देखते रहिए ताकि बहुत ही आसानी से आप इस barfi को बना सकें। तो इस तरह से सारे को हम बहुत अच्छे से इवनली फैलाना है, कहीं मोटा कहीं पतला नहीं फैलाना। जो शेप आपको देना है स्क्वायर में या पूरा गोल में फैलाना, जैसा आपको पसंद हो उस तरह से आप इसे शेप दे सकते हैं। हमने पूरी थाली में फैलाया है। अगर आपको स्क्वायर शेप में बनाना है तो स्क्वायर वाला बर्तन ले लें। तो इस तरह से देखिए हमने बहुत अच्छे से इसे फैला दिया है और इसे कहीं भी मोटा कहीं पतला नहीं लग रहा है, देख रहे होंगे आप। इस तरह से हमको इसे फैलाना है और इसे हमको ठंडा होने के लिए कम से कम 10 से 15 मिनट के लिए रख देना है। 15 मिनट के बाद हम इसके पीसेस करेंगे तो बहुत ही अच्छे से पीसेस होंगे। तो इसके ऊपर हम हल्का सा काजू और पिस्ता और इसे इस तरह से चॉप करके छोटा-छोटा टैप कर देंगे ताकि देखने में भी सुंदर लगे। तो इस तरह से पूरे में हमको इसे फैला देना है। बहुत ही अच्छा लगता है देखने में और खाने में भी इसकी बाइट्स आते हैं मुंह में तो बहुत अच्छा लगता है। तो इस तरह से हमने इसे फैला दिया है और आधे घंटे या 20 मिनट के बाद आप इसे देखिए। तो देखिए ये 15 से 20 मिनट के बाद हमने इसे काटना शुरू किया है। बहुत ही अच्छे पीसेस तैयार होते हैं ठंडा होने के बाद। अगर आप गरम-गरम में काटेंगे तो ये बिखरने लगेगा, अच्छे से पीस नहीं बनेगा। इसलिए आप इसे कम से कम 20 मिनट के लिए ठंडा करिए, उसके बाद इसके पीसेस बनाइए। तो बहुत ही टेस्टी, बहुत हेल्दी ये barfi बनती है। एक बार बनाइए, हफ्ते दिन खाइए, ख़राब भी नहीं होता है। फ्रिज में रख के आप इसे एंजॉय कर सकते हैं।
तो इस तरह से देखिए, एक साइड हमने काट लिया, दूसरी साइड काट लिए और देखिए कितना अच्छा ये पीस निकला है। बहुत ही अच्छा पीस निकला है, सेट भी बहुत अच्छे से हो गया बर्फ़ी। और इस तरह से आप बना करके खाएं और घर आए मेहमान का स्वागत करें। बहुत ही टेस्टी, बहुत हेल्दी रेसिपी बनी है और विटामिन्स के तो खजाने हैं इसमें। रेसिपी ज़रा भी यूज़फुल लगा हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और हमारे वीडियोस को अधिक से अधिक मात्रा में शेयर करें। साइड में बेल आइकन होता है उसे ज़रूर प्रेस करें ताकि जो भी वीडियो अपलोड करें आप तक पहुंचता रहे। और एक बार इसे बना करके कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें ये वीडियो आपका कैसा बना। और अब इसे हम प्लेट में अरेंज कर लेते हैं। तो ये रेसिपी इतनी हेल्दी है फ्रेंड्स कि एक बार आप बनाएंगे तो आपका बार बार बनाने का मन करेगा। इस तरह से बनाएं और अपने फैमिली फ्रेंड्स को खिलाएं और एंजॉय करें। एक हम तोड़ के दिखाते हैं, देखिए कितना soft है, बिल्कुल मुंह में घुल जाने लायक है। वीडियो ज़रा भी अच्छा लगा हो तो प्लीज़ फैमिली फ्रेंड को ज़रूर शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank.